खबरों में आगे बढ़ती हुए बात कर लेते हैं 36 कड़की जहां राजनतिक प्रक्रण वापस लेने मंत्री मंठेल ये उक्समती किये बैठक आज महत्पून बैठक मानी जा रही है बड़ी खबर जहां उपमुख्य मंत्री विजय शेर्मा की अध्यक्षुता में बैठक हो वहीं महिलाबाल विकास मंत्री लक्ष्मी राजवारे भी बैठक में शामिल होगी बड़ी ये बैठक मानी जा रही है जहां राजनतिक आंदुलन से सम्बंद दर्ज प्रक्रण है उनकी यहां पर समिक्षा होगी दस बज़े बैठक की शुरुआत मंत्राले के महानदी भवन में होनी है राजनतिक प्रक्रण वापस लेने मंत्री मंडलिय उप्समिती की बैठक आज जहां महतपून इस बैठक को माना जा रहा है उप्मुख्य मंत्री विजय शर्मा की अध्यक्षता में है महतपून बैठक का आयोजन जहां मंत्राले के महानदी भवन में सुबह दस बज़े से आपको बता दें बैठक की शुरुआत होगी राजनतिक कांदुलन से संबंदिद दर्ज प्रक्रणों की यहां पर समिक्ष्य की जाएगी जहां उप्मुख्य मंत्री अरुंसाब, कृ प्रशी मंत्री रामवचार नीताम भी बैठक में शामिल होगे, महिलावाल विकास मंत्री लक्ष्मी राजवाडे भी बैठक में मौझूत रहेंगी। जो दर्ज प्रक्रण हैं उप्मुख्य मंत्री अरुंसाब, कृषी मंत्री रामवचार नीताम भी बैठक में शामिल होगे। आपस लेने के लिए मंत्री मंडल उप्समीती की आज बैठक होनी है, सुबह दस बजे मंत्रालाय के महानदी भावण में बैठक शुरू होगी। और विशेश रूप से जो राजितिक रूप से जो आंदोलन होते हैं, घेराओ होते हैं, उसमें जो अपराद दर्ज किये जाते हैं, उन तमाम अपरादों में, मामलों में, जो एफाई यार जो दर्ज हुए रहते हैं उन मामलों के निराकरण को लेकर उन मामलों की समाप्ती को लेकर जो है आज उन तमाम प्रक्रणों को समाप्त करने के विशुद दरूप से उन में जो राजनितिक अंदोलन से संबंधित रहते हैं उन्हें खतम करने के लिए जो है समिक्सा बैठक की जाएगे और इसमें विशेश रूफ से ग्रीह मंत्री उप मुख्य मंत्री अरुम साव विशेश मंत्री राम विचार नेताम महिला बाल विकास मंत्री रत्मी राजबाडे इसमें शामिल रहेंगे और विशेश रूफ से ग्रीह मंत्री की अध्यक्षता मे यह बैठक हो रहें, विजय सर्मा मौजूद रहेंगे, और जो राजनितिक मामलों में जो F.I.R. दर्ज होते हैं, अन्दोलन के समय I.R. अन्दोलन के समय के समय सरकार खिलाब जो अपक्स विपक्स के खिलाब जब अन्दोलन होते हैं, तो देखा जाता है कि ऐसे मामलों में कही तरह के जो अपराद हैं वो दर्ज होते तो इन्हें समाप्त करने के लिए इन अपरादों को नश्ट करने के लिए एक समिक्ती जो बनाए गई होती है उसमे आज एक समिक्षा बैठक होगी सुबह दस बज़े ये बैठक शुरू होन कि दो